इस आप डेकली मिलाते ने सेंग दासे लिए तो ट्राइप रिए सेंगे असलाम अलेकूम मेह मुआमना और आप देख रहे हैं किचन विक आमना यूटूब चैनल तो आज की वीडियो स्पोंसर की गई है हाइड की तलसे तो आज हमारे किचन बन रहे है हाइड प्रेजेंट देखरी स्टाइल मिनी पीजास जिसे हम बनाएंगे हाइड के माइकर वेव अवन में तो सबसे पहले हमने दो तियार करने के लिए हमेज़ चीजें चाहिए मैदा लेंगे हम दो कप मिल्क पाउडर लेंगे हम वन टेबल स्पून अगर मिल्क पाउडर आपके पास नहीं है तो आप प्रेंचल लेनी की आपको कोई जरूरत नहीं आप मत लें इस्ट लेंगे हम वन टी स्पून नमक लेंगे हाफ टी स्पून मैल्टेट रोम टैंपरेचर बटर लेंगे हम 2 टेबल स्पून चीनी लेंगे वन टी स्पून और नीम गरम हम दूद लेंगे अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें नीम गरम पानी भी डाल सकते हैं हजब जोरग मैरे में डालेंगे मिल्क पाउडर, नमक, एस्ट, छीनी अब इन सारे चीजों को डालके तो यह देखिए सारे चीजों डालके हमने अच्छे से मिक्स कर ली है अब हम क्या करेंगे सेंटर में जगा बना लेंगे और थोड़ा सा मैं इसमें दूट डालूंगी और साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा बटर डाल दूँगी बागी कहा हम बचा लेंगे मिक्स करेंगे बटर और दूद को हाँ अगर आप लोग बटर नहीं एड़ करना चाहते तो आप ओल भी डाल सकते हैं जुरूरी नहीं कि बटर ही डालना है अपने तो मैं फिर से इसमें दूड डालूँगी अब हमने करना है डो को अच्छे से गूंदना है और जितना भी बटर बच गया था ना वो हमने सारा इसमें डाल देंगा बटर से यह होगा जो हमारे चिकन क्रोस बन रहे हैं वो बहुत जबर्दस बनेंगे और सॉफ्ट बनेंगे अब हमने तकरीबन पांच मिंट तक इसको अच्छे से गूंदने हैं हाँ अगर आप इसमें चाहें तो आप एक अंडा भी आइट कर सकते हैं लेकिन यह होता है कि अंडे की स्मेल मुझे अच्छी नहीं लगती मेरे घरवालों को भी तो इसलिए मैं इसमें अंडा नहीं आइट कर रही है तो अब मैं इसको अच्छे से गूंद दूँगी तकरीबन पांच मिंट तक तो यह देखें डो मैंने अच्छे से गूंद ली है अब मैं क्या करूंगी इसको कवर करके रख दूंगी एक घंटे के लिए तो अब मैं इसको कवर करके रख दूंगी एक घंटे के लिए रूम टैंप्रेचर पे फ्रिज में नहीं म्यां पीजास की टॉपिंग च्यार करने के लिए हमें जो चीज़ चाहिए बॉन्लस चिकन लिया है मैंने मैं इसको च्छड़़ः पीसे में काट लिया दो सो पचास ग्राम चिकन लिया थिकका मसाला लेंगे 1 टीश्पून जीरा पॉड़र लेंगे लिए 1–2 teaspoon, 1–2 teaspoon, 1–2 teaspoon we will also pour पैप्रीगा पावडडर, अगर पैप्रिका पावडर नहीं तो आप थोड़ी सी मिर्चे लिए धन्या पावडर लें, 1–2 teaspoon, अधर पावडर लें घर आप अगर आप पैप्रीगा पावडर नहीं तो आप 1 teaspoon अधर पैस्ट लें जरका लेंगे 1 tablespoon और हजबे जरुद नमक लेंगे 1 teaspoon और इसमें डालेंगे टूटेबस पून चलिए रैडी करते हैं, एक पैन लेंगे, फ्लेम ओन करेंगे, इसमें हम डाल देंगे चिकन और इस पर डाल लेंगे हम सिर्का, तिक्का मसाला, पाप्रिका पाउडर, लसन पाउडर, पद्रक पाउडर, जिरा पाउडर, धन्या पाउडर, नमग और ओल, बास, और इसको हम अच्छेता मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी, हाफ कब हम इसमें पानी डालेंगे और मीजियम तो लो फ्लेम पे हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे दस मिंट के लिए, इसी तना तो यह रेखें, चिकन हमारा कुख हो चुक है अब हम क्या करेंगे फ्लेम को कर देंगे और साइट प्रिकर देंगे ठंडा होने के लिए तो यह रेखें, दो हमारी राइस हो चुकी है अब हम इसको निकाल लेंगे पंच करेंगे, मैदर डस्ट करेंगे, और इसके हमने छोटे-छोटे से पेड़े बना लेने हैं, यह हो गया, एक पेड़ा पकड़ेंगे, इस तरह से छोट-छोटे पेड़े बना के रखते जाएंगे, तो यह देखिए, सारे पेड़े हमने बना लिए, अब हम क्या करेंगे, जिस ट्रे में हमने इसको बेक करना है, क्योंकि सबसे पहले हमने बेस को बेक करना है, तो यह ट्रे ले लिए है, थोड़ा सा में इस पे ओल लगा लोगे, तब हम क्या करेंगे, एक पेड़ा पकड़ें जो बेस होती है वो मोटी मोटी होती है तो इसी तरह हमने भी रखना है तो यह देखें एक मैंने बेल लिया थोड़ी सी यह देखें इसकी बेस है थोड़ी थिक सी है तो यह मैंने ट्रेल ही है इस पर मैं रखोंगी जितने ही आएंगे न उतने ही हम रखते जाएंगे अब मैं दूसरा बेलूंगी ट्रे में रख देंगे ये भी हो गया इसको भी हम या रखतेंगे तब हम फॉक से निशान लगा देंगे कि ये जादा फूले ना बिल्कुल जैसे नान होते है उस तरह ना हो जाए इसलिए सब पर ऐसे कर देंगे चलेंगे तो चलेंगे अब इसको हम हाइड के microwave oven में बेक करेंगे सिर्फ और सिर्फ एक मिंट के लिए क्योंकि ये एक मिंट में इसकी बेस है जो बेक हो जाएगी फिर उसके बाद हम इसके ओपर टॉपिंग करेंगे ठीक है चलेंगे अब इसको बेक करते है एलिगन्ट डिजाइन वाला हाइड का ये microwave oven आपके cooking experience को और भी ज़्यादा प्रफेशनल बना देता है इसमें सिर्फ पीजा नहीं और भी बहुत से ऐसी recipes आप ट्राइ कर सकते है जैसे के fish, potato, pasta, meat, soup और बहुत कुछ तब इसको हम एकेंगे तो ये देखें ये हो चुकी है बेक सिर्फ एक मिंट में अब इसको हम निकालते हैं तो ये देखें जबर दस्ते बेक हो गए है तो अब हमने इसके उपर topping करनी है अगर आप topping नहीं करना चाहते तो आप इसे बना के इस तरह प्लास्टिक बैग में डालके freeze भी कर सकते हैं ये बेकरी स्टाइल पीजा होता है वह इसमें डालते है चैटर चीज मुझेला चीज नहीं डालते तो हम इसमें चैटर चीज जालेंगे अब चिकन जो मैंने आपके सामें रडी की है अब चीज जाएगा और हम इसमें लगाएंगे शिम्ला मिर्च और साथ तुमाटर और ऑलिव्स ब्लाक वाले और इसके ओपर हम एक एक ओलिव्स लगा देंगे हो गया और और ओरिगाना थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे बस तो अब इसको हम फिर से हाइड के मार्करवेव आवन में ग्रिल कर लेंगे तो यह देखिए यह बेख हो चुक है से निकाल लेंगे तो अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह में बाकी के भी कड़ लोगी तो तो त्यारे हमारे हमारे हाइड प्रेजेंट्स बेकर स्टाइल मीनी पीजास बहुत ही मज़ेक बनी हैं जिसे हमने बनाया है माइक्रोवे आवन में मतलब हाइड के माइक्रोवे आवन में तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राइक करें कि आपको यह recipe कैसी लगी तो अगर आपको यह recipe अची लगी है तो में वीडियो को लाइक करें इसे शेर करें और अगर आप यह recipe ट्राइक करके इसकी पिच्चर में शेर करना चाहते हैं तो इस इंस्टाग्राम पर आप कर सकते हैं